हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका English Advantage यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में मैं डिस्कस करूंगा ibps Clerk और एलआईसी एग्जाम के लिए मोस्ट एक्सपेक्टेड 15 क्वेश्चंस, और डेफिनेटली ऐसे क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे इन एग्जाम्स में। तो यदि आप सीरियस एस्पिरेंट हैं ibps Clerk के और एलआईसी एग्जाम के, तो इस वीडियो क्लास को आप एंड तक देखिए। इसमें काफ़ी सारी tricks और काफ़ी सारे बेसिक रूल्स मैं आपको बताऊंगा जो कि हाईली यूजफुल रहेंगे आपके लिए। देखिए, यहाँ पर एक क्वेश्चन है और स्पॉटिंग एरर के ये क्वेश्चंस हैं। स्पॉटिंग एरर के क्वेश्चंस में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या होता है? देखिए, प्रपोजिशन काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। तो छोटे-छोटे जो प्रपोजिशंस हैं उनको आपको जरूर देखना चाहिए जब आप स्पॉटिंग एरर के क्वेश्चंस को करते हैं। और सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट जो कॉन्सेप्ट है उसको आपको जरूर चेक करना चाहिए। तो ये दो कॉन्सेप्ट आपको जरूर देखना है। अब यहां पर देखते हैं, RBI has raised serious misgivings about Mudra loans turning non performing. तो आप चाहें तो इन क्वेश्चंस को इस वीडियो को पॉज करके खुद भी अटेम्प्ट आप कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपका एक ये मॉक टेस्ट भी हो जाएगा। अब देखिए, इस तरह के क्वेश्चंस को करने का सही तरीका क्या है कि यहां पर चूंकि हैज लगा है तो यहां पर वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी है। सीरियस मिसगिविंग का मतलब है, मिसगिविंग हम बोलते हैं डाउट को। तो आरबीआई ने रेज किए हैं, क्या रेज किए हैं? सीरियस डाउट्स। किसके बारे में? मुद्रा लोन्स के बारे में। और उनका जो डाउट है वो ये है कि मुद्रा लोन जो है वो नॉन परफॉर्मिंग असेट बन सकते हैं। Mudra loans turning non performing assets. Mudra loan actually यहां पर एक नाउन की तरह काम कर रहा है, टर्निंग प्रेजेंट पार्टिसिपल की तरह काम कर रहा है। ठीक है, Mudra loan that can turn, आप ऐसे भी बोल सकते हैं सेंटेंस को, Mudra loan that can turn non performing, या that can turn आप नहीं लगा सकते तो आप लगा सकते हैं turning, Mudra loan turning non performing assets. तो देखा जाए तो ग्रामेटिकली ये सेंटेंस सही है और कॉन्टेक्चुअली भी सेंटेंस सही है। तो इसमें आपका जो आंसर होगा वो होगा नो एरर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेकंड आपके सामने है। देखिए इस क्वेश्चन को, मैनी ऑफ my cousins, मतलब मेरे काफी सारे कजिन्स, मेरे काफी सारे कजिन्स में से कई सारे, मैनी ऑफ my cousins, यहां पर ऑफ के साथ ये जो नाउन आएगी ये प्लूरल में आएगी, क्योंकि मैनी के बाद जो नाउन आती है वो प्लूरल में आती है। Many of my cousins beat around the bushes. देखिए, बीट अराउंड the Bush का मतलब होता है इधर उधर की बातें करना, फालतू बात करना। ठीक है, लेकिन जो सही इडियम है वो क्या है? वो है बीट अराउंड the Bush. ये बुशेस नहीं होता, ये बुश होता है। तो इस तरह के जो इडियम्स आते हैं उसमें चेंज करके भी कभी-कभी क्वेश्चंस दिए जाते हैं। तो इसलिए यदि कोई एग्जाम में आपके इडियम आ रहा है तो उस इडियम को आपको सही तरीके से चेक करना है।
ठीक है, तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो बीट अराउंड द बुशेस ना होते हुए बीट अराउंड द बुश होता है, यानी बी इसमें आपका सही आंसर होगा। इसमें एक चीज आपको और देखनी है, जैसे ही आपको आंसर मिलता है आपको उसको टिक मार्क करना है और आगे बढ़ना है। इस तरीके से आपको टाइम सेव करना है, क्योंकि टाइम बहुत ही इंपॉर्टेंट क्रूशियल फैक्टर होता है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर थर्ड आपके सामने है, the Bombay High Court on Thursday upheld. On Thursday सही है क्योंकि डे एंड डेट से पहले हम ऑन लगाते हैं, तो ऑन थर्सडे यहां पर सही है। अपहेल्ड एक्चुअली अपहोल्ड का सेकेंड फॉर्म है और इसका मतलब होता है मेंटेन करना, ठीक है। तो Bombay High Court on Thursday upheld, Bombay High Court ने थर्सडे को अपहेल्ड किया, मेंटेन किया। क्या मेंटेन किया? The constitutional validity of the reservation of the Maratha community in government job and education. मतलब मराठा कम्युनिटी के लिए जो रिजर्वेशन है उसकी कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी को अपहेल्ड किया, उसको माना कि ये ये चीज सही है और इसको हम कंटिन्यू करेंगे। अब देखिए इस पूरे सेंटेंस को यदि आप देखें तो कोई कोई भी इसमें मिस्टेक नहीं लगेगी, लेकिन यदि आप बारीकी से देखें तो रिजर्वेशन जो वर्ड है इसके बाद हम लगाते हैं रिजर्वेशन फॉर, रिजर्वेशन ऑफ नहीं, रिजर्वेशन फॉर, क्योंकि एक कम्युनिटी का रिजर्वेशन की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। Reservation for SC, reservation for ST, reservation for Marathas. तो इस तरीके से देखिए यहां पर प्रपोजिशन की एक बहुत ही बारीक सी मिस्टेक है, तो इसलिए सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट को आपको देखना है, प्रपोजिशन को आपको देखना है और इडियम्स को आपको देखना है। तो रिजर्वेशन फॉर इसमें होगा, ठीक है। पूरा वीडियो क्लास ही एंड तक देखिए, इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने लिए हैं। The fact that the crowds got larger and larger are a reflection. अब देखिए सिंपल सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट की एक मिस्टेक है, इसमें ये जो आर आ रहा है इसका रिलेशन किससे है? क्या इसका रिलेशन क्राउड से है? नहीं, इसका रिलेशन क्राउड से नहीं है, इसका रिलेशन जो है यह है फैक्ट से, और फैक्ट जो है ये है सिंगुलर। तो सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ यहां पर जो वर्ब आएगी वो कैसी आएगी? सिंगुलर आएगी। तो बी इसमें आपका सही आंसर होगा। The fact that the crowd got larger and larger is, तो इसमें आपका आंसर होगा बी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the monsoon has so far delivered. Has के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, सो फार को भी हम प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में ही यूज करते हैं, तो ये सही है। है जिसमें सही है, वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज हुआ है, ये सही है। The monsoon has so far delivered 36% few rainfall. देखिए रेनफॉल जो है ये <clears throat> नॉन काउंटेबल है, बारिश, तो हम ऐसे नहीं बोल सकते कि कई सारी बारिश। रेनफॉल जो है ये नॉन काउंटेबल है, अनकाउंटेबल है, इसलिए फ्यू नहीं आएगा, यहां पर हम लगाएंगे लेस।
ठीक है, तो ए इसमें आपका सही आंसर होगा। अब बाकी पूरा सेंटेंस आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, जैसे ही आपको आंसर मिलता है और आप श्योर हैं कि यही इसका आंसर है तो आप आगे बढ़ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिए, authorities banned older cars with higher emission levels from the roads in an attempt to offset a peak. देखिए सेंटेंस में क्या बोला जा रहा है कि अथॉरिटीज ने बैंड किया, उनको रोक दिया। किस तरह, किसको रोक दिया? ओल्ड कार्स को, जो कारें ज्यादा पुरानी हो चुकी थी, विद हायर एमिशन लेवल, मतलब जो ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ रही थी और एटमॉस्फेयर को पॉल्यूटेड कर रही थी, उनको बैन कर दिया। फ्रॉम द रोड्स, रोड से उनको हटा दिया। इन एन अटेम्प्ट मतलब इस प्रयास में, इस प्रयास में उन्होंने हटा दिया कि टू ऑफसेट अ पीक, मतलब जो एयर पॉल्यूशन बढ़ रहा था उसको कंपनसेट करने के लिए, उसको कम करने के लिए। ऑफसेट का मतलब है कि किसी चीज को कंपनसेट करना या बराबर कर देना, बैलेंस आउट कर देना उसको। तो चूंकि चूंकि एटमॉस्फेयर में अटेम्प्ट, चूंकि एटमॉस्फेयर में पॉल्यूशन बहुत ज्यादा बढ़ रहा था, उसको ऑफसेट करने के लिए इन्होंने ओल्डर कार को हटा दिया। लेकिन ये जो, ये जो पॉल्यूशन था ये कहां पर था? ऑफसेट अ पीक, मतलब जो, जो पॉल्यूशन बढ़ रहा था, ठीक है, पीक का मतलब बहुत ज्यादा बढ़ रहा था, तो offset a peak, offset a peak ये कहां पर था? In air pollution. Air pollution में जो पीक था, जो बढ़ता था, उसको ऑफसेट करने के लिए, ठीक है, तो यहां पर offset a peak in air pollution, offset a peak on air pollution नहीं, offset a peak in air pollution. D इस क्वेश्चन में आपका सही आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं, from companies building palm sized satellites to those aiming to propel satellites into space using cleaner fuels, a new wave of space technology startup is mushrooming into India. देखिए इनटू हम कब लगाते हैं? इनटू जब एक ऑब्जेक्ट का मूवमेंट बाहर से अंदर की तरफ होता है। लेकिन मशरूमिंग एक ऐसा वर्ड है, मशरूमिंग का मतलब होता है ग्रो करना, तेजी से फैलना। तो इनटू वर्ड नहीं आएगा यहां पर, क्योंकि मशरूमिंग इन इंडिया, इनटू का कोई, कोई कॉन्टेक्स्ट नहीं है। इनटू हम मूवमेंट के लिए लगाते हैं जब एक ऑब्जेक्ट बाहर से अंदर की तरफ जाता है। तो मशरूमिंग इन इंडिया कहना यहां पर सही होगा और बाकी पूरा सेंटेंस इसमें सही है। ठीक है, तो सी इसमें आपका सही आंसर होगा। इस तरह के क्वेश्चंस SBI Clerk में भी पूछे गए थे और डेफिनेटली ibps Clerk और एलआईसी एग्जाम में सेम इसी तरीके के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। द प्रीवियस आरबीआई डायरेक्टिव वो साइलेंट ऑन, साइलेंट के साथ हम ऑन लगाते हैं, साइलेंट ऑन, मैं चुप हूं, मैं किसी चीज के ऊपर चुप हूं, मैं किसी टॉपिक पर चुप हूं, ठीक है। तो साइलेंट और रिलाय, इनके बाद हम ऑन लगाते हैं, silent on, rely on. Whether data can be processed abroad और should only be done local.
देखिए पहले वाला जो आरबीआई डायरेक्टिव था वो इस चीज पर चुप था, वो इस चीज पर साइलेंट था कि डेटा को हम अपनी, हम बाहर प्रोसेस करें या लोकली, लोकल, अ, अपनी कंट्री में ही प्रोसेस करें। तो इसके बाद यहां पर देखिए एक वर्ब है done, it should only be done, it should only be done. Done को हमें मॉडिफाई करना है, डन है वर्ब, तो वर्ब को मॉडिफाई करता है एडवर्ब। तो यहां पर लोकल ना लिखते हुए हम लिखेंगे लोकली, ठीक है, वर्ब को हम एडवर्ब से मॉडिफाई करेंगे। तो यहां पर आपका डी इसमें सही आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। While the public health care mechanism stutters, stutters का मतलब होता है लड़खड़ाना, हेजिटेंट होना। तो पब्लिक हेल्थ मैकेनिज्म जो है ये सिंगुलर है, तो इसलिए स्टटर जो वर्ड है ये सही है क्योंकि इसमें एस लगा हुआ है, ये सही है। The charges in the chic private facilities are frightfully exorbitant. देखिए एक तरफ हम इसमें दो चीजों को कंपेयर कर, कंपेयर कर रहे हैं, एक तरफ तो पब्लिक हेल्थ मैकेनिज्म जो है वो लड़खड़ा रही है, दूसरी तरफ प्राइवेट हॉस्पिटल्स में जो फैसिलिटी है उनके जो चार्जेज हैं वो बहुत ज्यादा एग्जॉर्बिटेंट हैं, बहुत ज्यादा हैं। तो इसमें एक्चुअली वर्ड रिलेटेड एक मिस्टेक है। चिक एक्चुअली होता है चिकन जो होते हैं, ठीक है, चिकन की, अ, स्पेलिंग यहां पर लिखी हुई है सी एच आई सी के, लेकिन यहां पर हम बोलना चाहते हैं कौन सी प्राइवेट फैसिलिटी जो एक्सपेंसिव है, जो एलिगेंट है, जिसमें सारी फैसिलिटीज हैं। तो यहां पर सही जो वर्ड होगा कहां पर, यहां पर यह होगा C H I C, C H I C K नहीं, क्योंकि ये चिकन का इक्विवेलेंट है। और यहां पर होगा C H I C, चिक का मतलब होता है एलिगेंट, ठीक है, जिसमें सारी फैसिलिटीज आपको मिलती हैं। तो यहां पर सही आंसर होगा आपका बी, इसमें आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, द एयरलाइन ओज। ओ का मतलब होता है कि इतना उसको देना है, एयरलाइन को इतना देना है, कर्जदार है वो। The airline owes 8,500 crore to banks and around 25,000 crore from arrears to vendors, lessors and employees. देखिए, इसको हम बोलते हैं, देखिए यहां पर एक ऐसी मिस्टेक है, जैसे, जैसे हम बोलते हैं I will pay by cheque और I will pay in cash, ठीक है, प्रपोजिशन का देखिए यूज देखिए ध्यान से, I will pay by cheque और I will pay in cash. Cash के साथ हम बाय नहीं लगाते, उसी तरीके से एरियर्स के साथ हम इन लगाते हैं, फ्रॉम नहीं लगाते। 25,000 करोड़ इन एरियर्स मतलब बकाया, एरियर्स का मतलब होता है बकाया, तो इसके लिए हम इन एरियर्स हम लगाएंगे। और यहां पर सही आंसर होगा आपका बी, इन एरियर्स। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, arts of northern France were also put in drought alert. देखिए किसी भी चीज को जब हम अलर्ट पर रखते हैं तो हम बोलते हैं कि it is put on alert, it is put on alert, इसको अलर्ट पर रखा गया है। ठीक है, जैसे put on, she was put pills, उसको पिल्स पर रखा गया था। ठीक है, तो इस तरीके से पुट के बाद यहां पर हम लगा ऑन, इन नहीं लगाएंगे, यानी बी इसमें आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, as the intergovernment panel on climate change points out, यहां पर सही है क्योंकि सिंगुलर सब्जेक्ट के लिए यूज हो रहा है, सिंगुलर सब्जेक्ट है इसमें intergovernmental panel on climate change, panel singular है इसलिए पॉइंट्स आउट कहना यहां पर सही है। Drawing over large amount of carbon dioxide from the atmosphere is essential if we are to stand. देखिए यहां पर एक्चुअली ये जो फ्रेजल वर्ब है ये गलत है इसका यूज। ड्राइंग ड्रॉइंग ओवर का मतलब होता है किसी चीज को, एक चीज को दूसरी चीज से कवर कर देना, लेकिन यहां पर हम कार्बन डाइऑक्साइड के निकालने की बात कर रहे हैं। ठीक है, as the intergovernmental panel on climate change points out, drawing over large amount of carbon dioxide from the atmosphere is essential if we are to stand, मतलब एटमॉस्फेयर से कार्बन डाइऑक्साइड को खत्म करने की यहां पर हम बात कर रहे हैं। तो यहां पर ड्राइंग ओवर के स्थान पर ड्राइंग डाउन कहना सही होगा। ड्राइंग डाउन का मतलब होता है विड्रॉ करना, तो बी इसमें आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं वी हाइपोथेसाइज्ड, हाइपोथेसाइज्ड मतलब किसी चीज की कल्पना करना। We hypothesized that the trustworthiness of the original source. Trustworthiness का ये वर्ड सही है, ये वर्ड सही है, लेकिन इसकी स्पेलिंग गलत है। यहां पर आई के स्थान पर इसमें होना चाहिए, बाय के स्थान पर इसमें होना चाहिए आई, ये ये गलत है इसमें, यानी इस वर्ड की स्पेलिंग इसमें गलत है और यही इसमें मिस्टेक है, बाकी सब इसमें सही है। ठीक है, नेक्स्ट हम देखते हैं local gold prices hit a record 35,960 rupees per 10 grams on Tuesday, having jumped more than 10% over the past month, rising uh, rising in lines with. देखिए मैंने आपको बताया था कि इडियम्स को आपको जरूर देखना चाहिए। अब देखिए यहां पर uh, एक एक इडियम होता है इन लाइन विद, उसके हिसाब से या उसके अनुरूप, उसके अकॉर्डिंग। इन लाइंस विद नहीं होता, ये होता है इन लाइन विद।
ठीक है, तो सी इसमें आपका सही आंसर होगा। तो इस तरीके से आपको कीवर्ड को पकड़ना है, आपको एक पॉइंट पर हिट करना है। ये जरूरी नहीं है कि आप पूरा सेंटेंस पढ़ें, उसका मतलब निकालें या सारे वर्ड मीनिंग्स को जानने की कोशिश करें, केवल आपको पॉइंट पर हिट करना है। जैसे ही एरर मिलती है आपको, आपको आगे बढ़ जाना है और इस तरीके से आप टाइम बचा सकते हैं। ये है रियल टेक्निक जो कि रैंकर्स अप्लाई करते हैं। Farmers like Babu Rao Tadas from Wardha district in Maharashtra is praying for normal monsoon rains. किस तरह के फार्मर्स की बात कर रहे हैं? बाबू राव टडास जैसे फार्मर्स की। तो यहां पर जो वर्ब है, वह यहां पर जो सब्जेक्ट है, ये एक्चुअली प्लूरल है फार्मर्स, तो इसलिए यहां पर ये जो वर्ब आएगी ये होगी आर, ये सिंगुलर नहीं होगी। तो यहां पर हम बोलेंगे फार्मर्स आर और यहां पर आपका आंसर होगा बी। तो इस तरीके से ये 15 स्पॉटिंग एरर्स हैं। आई होप आपको ये वीडियो क्लास अच्छी लगी होगी। मेरे सारे वीडियो क्लासेस यदि आप देखते हैं तो डेफिनेटली आप सिलेक्शन के काफी नजदीक जा सकते हैं सभी बैंकिंग और सभी एसएससी एग्जाम्स में। मेरी प्लेलिस्ट की लिंक्स मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा, इन प्लेलिस्ट को आप जरूर देखें, सारे वीडियो क्लासेस मेरे आप देखें, डेफिनेटली इनसे आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। इस वीडियो क्लास को लाइक करें, शेयर करें और यदि फर्स्ट टाइम आए हैं आप इस चैनल पर तो इस चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब करें। इस वीडियो क्लास को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.